ACB ने एक बार फिर राजदानी में बड़ी कारवाई को अंजाम दिया है ACB ने विश्षिस्ट न्यायधीस के P.A. अरजुनलाल जाट को 80,000 रुपे की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफतार किया है वहीं आरोपी के घर की तलाशी में करोंडो रुपे की संपत्ति का भी खुलासा हुआ है A.S.P. आलोग शंद्र शेर्मा ने बताया कि P.A. अरजुनलाल जाट के खिलाब रिश्वत मांगने की शिकायत मिली थी इस पर 14 लाक रुपे का M.A.C.T. क्लेम स्विक्रित करने की एवज में 10 प्रतीशत रिश्वत लेने की सूचना को पुक्ता किया गया यह रिश्वत की रकम अधिवक्ता विजय कुमार से दलाल प्रदीब कुमार को दी जानी थी इसके बाद A.C.B. ने V.K. एक्षेतर में अरजुनलाल जाट को रिश्वत लेते गिरफतार कर लिया वहीं घर की तलाशी में 2 गैस एजेंसी, 1.5 करोड रुपे कीमत के 2 फलेट, 10 आवासी बुखंड और 8 बीगा जमीन के दस्तावेज बरामद हुए है फिलहाल A.C.B. के टीम मामले की तफ्तीश में जुट गई है जिस पर एक किलेम कोई उसके 10 प्रिश्वत रुप में ले रहा था तो उसकी पहली किष्ट के तोर पे 80,000 रुपे लेते हुए कल देरात्री इसको गरफतार किया और जो व्यक्ति रिश्वत देरा था प्रदीप शर्मा उसको गरफतार किया है एक अन्य व्यक्ति इसमें फरार है उसको गूंड़ है